ये मैंने जो सोलर चार्जर लगा रखा है उसका सिस्टम लगा हुआ है। अपना डबल गैराज है, रिमोट से होता है, रिमोट से खुलता है। जितना भी लैंड है उसके सिर्फ 62-63% तक में ही घर बना सकते हो। कैमरास भी लगवा रखे मैंने सिक्योरिटी के लिए घर के दोनों तरफ, पीछे की तरफ, सारे चारों तरफ से कवर्ड है। ये मैंने रिंग की बेल लगा रखी है, यहाँ पे वायरलेस बेल होती है। हमारा आ जाता है इधर मास्टर बेडरूम। आपके घर में कुछ भी छोटा मोटा प्रोग्राम हो तो आप इस जगह को भी यूटिलाइज कर सकते हो, गाड़ियाँ बाहर करके थोड़ा क्लीन अप करके। तो और इंडियन स्टाइल अपना पंखा भी लगा रखा दोस्तों, क्योंकि जब तक हवा नहीं आती ना जब तक मजा नहीं आता। काफी ओपन प्लान लिविंग होता है यार इधर घरों का। करीब 2.5 करोड़ का उस टाइम पे मुझे ये पड़ा था घर। जब भी अलार्म लगाओगे आप तो घर आपका सिक्योर रहता है, ठीक है, कोई भी अंदर घुस नहीं सकता, अलार्म हमेशा बज ही जाता है। ये वॉलपेपर वगैरह मैंने दीवार पे खुद ही लगाया था, काउचेस लगवा लिए गर्मी वाले दिनों में बैठने के लिए। थोड़े से मैंने बैंगन लगाए थे। अब इसी तरह से राइट में जाएंगे तो ये हमारे कियान का बेडरूम था इनिशियली। हाँ भाई, तो ये है अपना एक घर यहाँ पे जो स्टैंडर्ड बना हुआ है, जिसका मैं सोच रहा था कि आज आपको एक बार दिखा के इसका रिव्यू कर। इसका जो लैंड साइज है अपना, इसका है करीब 400 स्क्वायर मीटर, जो कि अपना इंडियन स्क्वायर फीट के हिसाब से हो जाता है करीब 4500 स्क्वायर फीट का, ठीक। मेरा जो बन रखा है 4 बेडरूम का घर बन रखा है। यहाँ पे स्टैंडर्ड होता है यार, एक नॉर्मल फैमिली कोई भी लेती तो एक 4 बेडरूम का घर लेती है, 400 मीटर स्क्वायर के आसपास स्टैंडर्ड होता है। खैर आजकल अब क्या हो गया, महंगाई के कारण है ना, थोड़े थोड़े छोटे लैंड भी कटने लगे। जैसे ये थोड़ा छोटा लैंड है अपना 250 से 300 स्क्वायर फीट का है, वो साइड वाले 250-250 स्क्वायर फीट के हैं। तो अब टाइम के आते आते हुए थोड़े से घर के साइजेस भी छोटे होने लगे हैं। बाकी देखो प्लान सारे ऑलमोस्ट सिमिलर ही होते हैं, घर सारे दिखते सेम ही है। अब ये जो घर है जिसे मैंने बताया आपको 400 लैंड में बना हुआ है, ये 24 स्क्वायर फीट का है, 4 बेडरूम घर है, डबल गैराज है। अभी फ्रंट से मैं दिखाऊंगा तो अपने घर में इस साइड में भी हमने एक जगह छोड़ रखी है, क्योंकि ये बड़ा लैंड है तो काउंसिल की रिक्वायरमेंट होती है कि दोनों साइड में थोड़ी थोड़ी जगह छोड़नी रहती है ताकि घर साइड से खुला रखे, लेकिन एकदम चिपक जाएगा तो फिर वो खुली वाली फीलिंग नहीं आएगी। तो यहाँ पे लैंड की रिक्वायरमेंट होती है कि भैया आप जितना भी लैंड है उसके सिर्फ 62-63% तक में ही घर बना सकते हो, बाकी आपको खुला छोड़ना जरूरी है। जैसे अपन ने आगे इतना सारा ये खुला छोड़ रखा है, उसी तरह बैकयार्ड में छोड़ रखा है, साइड में छोड़ रखा है, उस तरफ छोड़ रखा है। चलो अब अंदर ले जाते हैं आपको, उसका टूर कराते हैं। ये जो मैंने लैंड लिया था मैंने करीब 3-1 साल पहले लिया था, मुझे 2.5 लाख डॉलर का पड़ा था और घर भी 2.5 लाख का पड़ा था, तो करीब 2.5 करोड़ का उस टाइम पे मुझे ये पड़ा था घर। आज की तारीख में इसकी कीमत है करीब 3 करोड़, क्योंकि ये 7-1 लाख की प्रॉपर्टी है अभी सारा लैंडस्केपिंग वगैरह मिला के, ठीक है। तो अपना डबल गैराज है, रिमोट से होता है, रिमोट से खुलता है, खुल जा सिम सिम। आज मस्त वेदर है, देखो मस्त धूप चमक रही है, बढ़िया संडे है, लोग एंजॉय कर रहे हैं बाहर, बच्चे कुच्चे काम जो वीकेंड के वो निपटा रहे हैं, ठीक है भाइयों। तो ये है मेरा गैराज, ये तो मेरी प्राइमरी गाड़ी है टेस्ला, इस पे मैंने वीडियो बनाई रखे हैं, आपको पता ही है, ठीक है। तो जरूरी है फैमिली के लिए एक गाड़ी ऐसी होनी चाहिए जो बिल्कुल फैमिली के ओरिएंटेड हो। ये मैंने जो सोलर चार्जर लगा रखा है उसका सिस्टम लगा हुआ है, सोलर सिस्टम जो लगा रखा है उसका ये इन्वर्टर लगा हुआ है, इसके थ्रू मेरी काफ़ी इलेक्ट्रिसिटी बचती है, बिल नहीं आता है, दिन में सारी चीज़ें फ्री में हो जाती है। और ये मैंने जो ईवीलिंक का ये गाड़ी का चार्जर लगा रखा है, तो इससे गाड़ी अपनी तुरंत चार्ज हो जाती है। जिस दिन धूप होती है उस दिन सोलर से चार्ज हो जाती है, तो गाड़ी में बिल्कुल भी पैसा नहीं लगता है, फ्री में चलती है ऑलमोस्ट। अब क्या है, मुझे दोनों गाड़ियाँ गैराज में रखनी रहती है, इसलिए गैराज में ज़्यादा मैंने शेल्फ और स्पेसिंग बनाई नहीं है, थोड़ी कमी है कंपेरेटिवली, थोड़ा बहुत जो भी स्टोरेज का सामान इधर रख रखा है। ये मेरी भाइयों पसंदीदा गाड़ी है, क्योंकि मेरी फेवरेट गाड़ी है, थोड़ी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी है। तो देखो काफी बड़े साइज का गैराज होता है, यूजुअली घरों में सबसे बड़ा स्पेस ये गैराज वाला ही होता है। सॉरी अबाउट this mess, थोड़ा इधर मेरे को अभी क्लीन अप करना है, लेकिन यूजुअली ऐसा होता है, इस तरह का गैराज होता है आपका काफी बड़ा होता है। आपके घर में कुछ भी छोटा मोटा प्रोग्राम होता है आप इस जगह को भी यूटिलाइज कर सकते हो, गाड़ियाँ बाहर करके थोड़ा क्लीन अप करके, ठीक है। अब ये देखो मेरा लेफ्ट साइड में जो घर के है, मैंने इतनी जगह छोड़ रखी है साइड से, ठीक है, घर ऐसा बना हुआ। और ये डोर गैराज से भी तुम्हारा ये बैकयार्ड का एक्सेस होता है। कुछ तुम्हारा पीछे अगर तुम घर में प्रोग्राम रख रहे हो तो सीधे गैराज से लोग जा सकते हैं, बजाय कि घर के अंदर से जाने की बजाय। अब ये एरिया आपको वापस से मैं जब घर के पीछे जाऊंगा तो फिर एक और बार दिखाता हूँ। उसी तरह से ये गैराज से उधर से बाहर जाने का एक्सेस था, और इस तरफ वाला जो डोर है ये एक्सेस है अपना वापस लॉन्ड्री में आ जाता है। ये अपना वॉशिंग मशीन और ड्रायर लगा हुआ है यहाँ पे, और लॉन्ड्री से भी फिर वापस साइड में घर में बाहर जाने का एक्सेस होता है। और वो रहा अपना गैराज वाला डोर जो भी अपन ने देखा था। और उसी तरह से राइट साइड से जाओगे तो लॉन्ड्री से आप वापस घर में एंट्री मार सकते हो, ठीक है। ये मेरा फ्रंट लॉन्च है, ये आपको फ्रंट से घुस के वापस से मैं दिखाता हूँ। हाँ तो दोस्तों गैराज आपने देख लिया, वापस बाहर आ गए। फटाक से बाहर में दिखा देता हूँ मैंने क्या कर रखा है। यहाँ पे मैंने ये गैराज में लाइट लगा रखी है सेंसर वाली, कोई भी घर के पास आता है तो लाइट ऑटोमेटिकली जल जाती है रात में। कैमराज भी लगवा रखे मैंने सिक्योरिटी के लिए घर के दोनों तरफ, पीछे की तरफ, सारे चारों तरफ से कवर्ड है। और सेम टाइम एक अलार्म भी लगा रखा है घर में, जब भी अलार्म लगाओगे आप तो घर आपका सिक्योर रहता है, ठीक है, कोई भी अंदर घुस नहीं सकता, अलार्म हमेशा बज ही जाता है। तो ये हमारा फ्रंट में एक्चुअली बेडरूम है, मेन डोर से अंदर ले जाते हैं और घर दिखाते हैं। हाँ दोस्तों आगे जाने से पहले सिर्फ जल्दी से बोलूंगा चैनल को प्लीज़ कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि काफ़ी लोग मेरे वीडियोस देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब कम कर रहे हैं, तो आप अभी से सब्सक्राइब कर लो, आपको इसी तरह का मस्त मस्त कंटेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। चलो कंटिन्यू करते हैं। ये मैंने रिंग की बेल लगा रखी है, यहाँ पे वायरलेस बेल होती है, जब भी बजाता कोई भी तो आप वीडियो के थ्रू बात कर सकते हो उनसे, फोन पे आपके कॉल आ जाता है, कोई भी डिलीवरी वाला वगैरह आए तो। तो भाइयों ये है एंट्री घर की जस्ट, ये इनर वाला एरिया, ये वॉलपेपर वगैरह मैंने दीवार पे खुद ही लगाया था, थोड़ा बहुत डेकोरेशन है एंट्री का एरिया। और सीधे एंट्री मारते से राइट हैंड साइड में हमारा आ जाता है इधर मास्टर बेडरूम। काफी खुला है, फ्रंट का सारा लुक दिखता है आपको, फ्रंट का सारा क्या भी हो रहा है रोड पे वो सारी चीजें भी पता रहती है आपको। बाकी तो आप देख लो स्टैंडर्ड ही है, डिसेंट साइज बेडरूम है यार ये। इधर हमारा ये है बाथरूम, डबल वैनिटी बाथरूम है, दोनों का साथ में यूज हो जाता है। ऑफकोर्स इधर शावर है, इधर तो टॉयलेट है, उसमें कुछ दिखाने वाली कुछ ऐसी चीज है नहीं। साथ ही बेडरूम में लगा हुआ हमारा साइड में वार्डरोब भी है, ठीक है। एसी लगा रखा मैंने स्प्लिट वाला यहाँ पे, और इंडियन स्टाइल अपना पंखा भी लगा रखा दोस्तों, क्योंकि जब तक हवा नहीं आती ना जब तक मजा नहीं आता सोने में <laughs> गर्मी के दिनों में। तो ये वापस एंट्री से आए अपन, और ये लेफ्ट साइड में अपनी लॉन्ड्री जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले दिखाई थी, ये लॉन्ड्री, और ये इधर से आपका वापस से गैराज एक्सेस हो जाता है। तो अंदर से भी अगर आपको गैराज एक्सेस करना हो तो ये अंदर से भी एक्सेस होता है, ठीक है। और उसी तरह उधर से बाहर लेफ्ट साइड में जाने का रास्ता होता है। ये है हमारा फॉर्मल लॉन्च, कोई मेहमान वगैरह आए तो उनको बिठाने के लिए थोड़ा सा इसको फॉर्मल बना रखा है। और यहाँ पे टीवी वगैरह लगा रखा है, यहाँ पे भी एक पंखा लगा रखा है मैंने। और ये तो बस ऐसे ही अपनी एली वे है जाने के लिए आगे। ये देखो मियाँ बीवी के फोटो लगे हुए, ये मेरे छोटे प्यारे बच्चे के फोटो लगे हुए हैं। और आगे एंट्री मारी अपन, अभी थोड़ा मैसी है क्योंकि आपको पता ही है कि यान कितना नॉटी, उसके टॉयज वगैरह रहते हैं। लेकिन ये है हमारा मेन फैमिली एरिया। ये देखो काफ़ी ओपन प्लान लिविंग होता है यार इधर घरों का, काफ़ी ओपन में बनाते हैं सर, तो इतना कुछ कवर्ड नहीं होता, तो उससे फील अच्छी आती है। ये देखो अपना स्टैंडर्ड किचन है, 900 mm कुक टॉप वगैरह है। इस तरह का फ्लश फिटिंग से आजकल किचन बनते हैं यहाँ पे सभी जगह पे, मार्बल वगैरह लगता है इधर। ये किचन का बड़ा सा आइलैंड बेंच है, यहाँ पे आपकी कुकिंग वुकिंग करने के लिए आप कुछ भी सामान वगैरह रख सकते हो थोड़ा बहुत। अपनी डाइनिंग बेंच है, ये हो गया फॉर्मल एरिया अपना। हाँ तो इस तरह से ये हो गया अपना फॉर्मल एरिया दोस्तों। यहाँ इधर घुसते से इधर जो राइट हैंड साइड में अपने सारे जो एक्स्ट्रा 3 बेडरूम बचे हुए हैं वो इस तरफ आते हैं, लेकिन इधर अपना ये जो मेन एरिया, ये अपना फैमिली एरिया हो गया। यहाँ पे फैमिली के हिसाब से काउच लगाया, अपनी फैमिली का जो भी चिल आउट होता है वो इधर होता है। इस तरफ आपका बैकयार्ड है, वो आपको जल्दी दिखाता हूँ, बट इधर टीवी वगैरह लगा दिया है। ये भी वॉलपेपर वगैरह मैंने खुद नहीं किया था, ये सारे डेकोरेशन के आइटम मैंने खुद नहीं चूज करके इस घर में लगाए थे। इधर साइड में भी बड़े से स्लाइडिंग डोर है जिससे कि आप वापस बाहर की तरफ जा सकते हो, जो साइड जो आपको मैंने दिखाया था।
ये देखो इधर साइड से, और वो रहा गैराज वाला डोर जिससे आपका वापस पीछे का एक्सेस होता है। कपड़े सुखाने के लिए ये भी लगा रखा है, जस्ट इन केस अगर आपको ड्रायर में नहीं सुखाने किसी दिन अच्छी धूप आई है तो। इसी तरह से ये फ्रिज वगैरह, और ये किचन में पीछे बैक में ऐसी पेंट्री बना रखी सारा सामान वगैरह स्टोर करने के लिए, ठीक है। तो ये पेंट्री, किचन, ये हमारा फैमिली एरिया हो गया इस तरह। अब आपको जाके दिखाता हूँ जो साइड में जो एडिशनल बेडरूम्स वगैरह बने हुए हैं। ये देखो भैया, ये है हमारी फैमिली, मेरे पिताजी, मेरी मम्मी, हम और हमारा बेटा, ठीक है। एक और अभी फैमिली में जल्दी एडिशन होने वाला, आपको दिखाएंगे, ओके। तो ये इधर जैसे ही हमने इस तरफ साइड में एंट्री मारी, इधर राइट में एक हो गया बेडरूम जो हमने मम्मी पापा के लिए बना रखा। मम्मी पापा भी वेडनेसडे को ही आ रहे हैं, आपको पता ही है मेरी बच्ची जल्दी आने वाली है, ठीक है। तो उसके लिए तो हमारे मम्मी पापा आए हैं और वो भी यहाँ पर रहेंगे, इसलिए उनके लिए बेडरूम भी हमेशा से रहा ही है, सेटअप रहा है, गेस्ट बेडरूम बोल दो मम्मी पापा के लिए अभी। अब इसी तरह से राइट में जाएंगे तो ये हमारा कियान का बेडरूम था इनिशियली, बट अभी हमने हमारी बेटी के लिए भी बना दिया है। तो इसमें ब्लू और पिंक कलर की थीम कर दी है। देखो ये बच्चों के सोने के लिए कॉट बना हुआ है, नर्सिंग के लिए चेयर लगी हुई है, उनका नैपी वगैरह चेंज करने के लिए टेबल बना रखा है इधर। उसी तरह सामान स्टोर करने के लिए थोड़ा सा टॉल बॉय ले रखा है, एक पोर्टेबल एयरकॉन भी लगा रखा है इधर, और थोड़ा सा डेकोरेशन कर रखा है। वही ये देखो मिरर्ड वार्डरोब, और ये इसमें भी कुछ नहीं, बस स्टोरेज है, बच्चों के सारे सामान रखे हुए हैं। तो ये हो गया बच्चों का रूम राइट हैंड साइड में, ठीक है। और आगे जाओगे इधर तो इधर हमने यहाँ पे मंदिर सेटअप कर रखा है, जय हो भगवान, जय श्री गणेश, जय श्री कृष्णा। और इधर साइड में ही मैंने अपना ऑफिस भी सेटअप कर रखा है, तो मेरा जो सारा काम वगैरह मैं यहाँ से कर लेता हूँ, हाँ ठीक है। तो ये बेडरूम हमारा उस पर्पज से यूज हो जाता है, ठीक है। इधर से बाहर से बैकयार्ड है, बैकयार्ड से पूरी लाइट आ रही खुला। ये हमारा शेयर्ड बाथ टब और शेयर्ड बाथरूम, ठीक है, जो इन बाकी तीनों बेडरूम्स के साथ में यूज होती है, ठीक है। तो ये इस तरह से बाथरूम भी बन रखी है। और यहाँ पे है टॉयलेट, जो शेयर्ड टॉयलेट है, ठीक है, ये शेयर्ड टॉयलेट है। हाँ तो भाई जब ये घर बनवाया था ना तो एक एक चीज हमको ही चूज करना पड़ी थी, ये कलर, वो कलर, सीलिंग का कलर, डोर का कलर, ये पैटर्न, वो पैटर्न, ये कलर, ये वुड में चाहिए, क्या चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये फैमिली एरिया से पीछे थोड़ा सा बैकयार्ड सेटअप कर रखा है। ऐसा मेरा लैंड इतना भी बड़ा नहीं, इधर तो यूजुअली बड़े बड़े घर होते थे, हजार हजार स्क्वायर मीटर के घर होते, लैंड होते थे, लेकिन अब जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है वो कम होते जा रहा है थोड़ा, ठीक है। एनीवेज, तो ये इधर आया हम बैकयार्ड में, मैंने थोड़ा सा शेड बनवा लिया, यहाँ पे काउचेस लगवा लिया गर्मी वाले दिनों में बैठने के लिए। ये एक ऐसा झूला सा लगवा लिया है, थोड़ा सा टाइम पास किसी को मजा लेना हो तो। ये रहा वापस अपना साइड एरिया जहाँ से गैराज से आप पीछे आ सकते हो डायरेक्ट, इस एरिया में एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। काउच लगा रखे, टेबल लगा रखी। इधर मैंने थोड़ा सा ये गार्डन सा सेटअप कर रखा है, जहाँ पे थोड़े से रोज के प्लांट्स अभी रिसेंटली लगाए थे, आपने दूसरे Video में देखे होंगे। और ये अपने करी लीव्स का प्लांट लगाया है, बहुत काम आता है अपनी कुकिंग में, इंडियन में तो ऑफकोर्स। और फिर मैं ना सीजन पे ये वेजेस चेंज करते रहता हूँ। अभी देखो ये बैंगन लग रहे, थोड़े से मैंने बैंगन लगाए थे। मिर्ची का अभी थोड़ी सी हल्की सी चालू हुई है, अभी ये सारा चेंज करके मेरे को विंटर वाली वेजेस लगानी है। थोड़े टमाटर भी लगे हुए हैं, ठीक है। इधर ये जुकीनी का भी पेड़ आपको पहले दिखाया था, और नींबू के भी पेड़ लगे हुए हैं जो भी थोड़ा टाइम है। और ये जो इस साइड है आपका थोड़ी सी जगह जो हमको छोड़ना पड़ती है, जो काउंसिल की रिक्वायरमेंट होती है उसके हिसाब से, वहाँ पे गेट भी लगा, वहाँ से भी आप बाहर जा सकते हो। वहाँ पे अपने बिन वगैरह रखते हैं अपन जो यहाँ से यूजुअली जाते हैं। तो ये है घर का पीछे वाला एरिया, 3 मीटर का करीब बैकयार्ड है, इतना लंबा नहीं है। पुराने टाइम में लोगों के घर छोटे होते थे, बैकयार्ड बड़े होते थे, लैंड बड़े मिलते थे। आजकल लोग महंगाई के साथ साथ अब अफोर्ड कम कर पाते हैं, तो लैंड थोड़े छोटे होते हैं और स्टैंडर्ड साइज में इतना ही होता है, 400 से 500 स्क्वायर मीटर का लोग लैंड लेते हैं और उस पर घर बनवाते हैं। अब अपन ने बनवाया है यहाँ पे सिंगल स्टोरी, अगर इसी को मैं डबल स्टोरी बनवाता तो मेरा बैकयार्ड थोड़ा बड़ा हो जाता, क्योंकि वो स्पेस यूटिलाइज होता थी डबल स्टोरी में। तो ये हो गया भाई अपना जनरल पूरा घर का टूर अंदर से बाहर से।
तो इस तरह से है भाई अपना घर। हाँ दोस्तों फिर से आ गए घर के बाहर। तो मैं बताना चाहूँगा कि ये घर लिए हुए हो गए मुझे लगभग 3 से 4 साल। आज मौसम बहुत मस्त हो रहा है, ठीक है। देखो ये I think वापस से कुछ लास्ट लास्ट दिन है, मैं बोल चुका, मुझे पता है, लेकिन वापस आज अच्छा सनी दिन आ गया तो मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि मार्च अप्रैल के बाद में यहाँ पे हो जाती है ठंड चालू, ठीक है। तो आज तो मस्त धूप आ रही है, मस्त इंजॉय करने वाला वेदर है बाहर आके थोड़ा सा। इधर अपने पड़ोसी लोग भी गाड़ी धो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मल स्ट्रीट का कल्चर है भाई। वो घर वैसे सभी सेम तरह के होते हैं, जैसे वाला देखो वो डबल स्टोरी बना रखा है, वो भी मेरा फ्रेंड है। यहाँ पे इनने डबल स्टोरी बना रखा है, वो भी मेरा फ्रेंड है। डबल स्टोरी का बस ये फ़ायदा है कि यार जो जगह है आपकी डिवाइड हो जाती है 2 फ्लोर में, तो आपका ज़मीन थोड़ी बच जाती है, तो पीछे बैकयार्ड वगैरह थोड़ा एक्स्ट्रा मिल जाता है। लेकिन ऑफकोर्स डबल स्टोरी बनाना एक्सपेंसिव भी होता है कंपेरेटिवली सिंगल स्टोरी के, ऑलमोस्ट डबल प्राइस हो ही जाता है उसका। डबल तो नहीं लेकिन हाँ 1.5 गुना प्राइस होता है। तो वो डिपेंड करता है आपके बजट पे आप बनाना चाहते हो कि नहीं। मेरी एज सच कोई स्पेशल रिक्वायरमेंट थी नहीं ऐसी, क्योंकि मेरी तो छोटी फैमिली थी, तो मतलब सिंगल स्टोरी काफ़ी है अभी तो ऐसी कोई टेंशन नहीं है। तो होपफुली यार आपको ये सारा कंटेंट पसंद आया होगा, जो मैंने घर का टूर किया देख के मज़ा आया होगा। और इसी तरह का मस्त मस्त अगर आप कंटेंट देखना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को कर लो सब्सक्राइब, और कमेंट भी डाल दो अगर आप और कोई स्पेसिफिक चीज़ देखना चाहते हो, और वीडियो को भी कर दो लाइक, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, अभी के लिए मैं बोलता हूँ बाय।